आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
सो इस क्वेश्चन में कह रहा है due to an electric dipole shown in the figure. So ये फिगर है, इसमें क्यू और माइनस क्यू और क्यू ये मान लेते हैं कि डाइपोल है। The electric field intensity, electric field intensity is parallel to the parallel to dipole axis. हमें बताना है कि electric field intensity कहाँ कहाँ पे पैरेलल होती है डाइपोल एक्सिस के। ये जो ये जो डाइपोल है उसके पैरेलल होनी चाहिए हमारी electric field intensity. तो मेनली इस क्वेश्चन में पूछा है कि इस जो इलेक्ट्रिक डाइपोल दिया हुआ है उसमें कहाँ कौन कौन से पॉइंट पे जो electric field density intensity होती है वो पैरेलल होती है डाइपोल एक्सिस के। तो कौन कौन से, इसमें चार ऑप्शन दिए हुए, at P only, at Q only, both at P and Q and neither at P और नॉर एट क्यू। तो हम जैसा कि जानते हैं कि किसी भी डाइपोल मोमेंट का इलेक्ट्रिक फील्ड किसी भी जनरल पॉइंट पे क्या होता है, किसी भी जनरल पॉइंट पे होता है ई एट रेडियल जो पार्ट होता है वो क्या होता है, ई रेडियल होता है डाइपोल मोमेंट के चलते ई जो रेडियल होता है वो होता है one by K into two P. P क्या है यहाँ पे, पी है यहाँ क्यू इंटू डी, जो स्मॉल डिस्टेंस होता है जो दोनों चार्ज के बीच वो क्या है, पी है यहाँ पे। और पी उसके बाद क्या है, P cos theta, cos theta by R square. ये है रेडियल पार्ट इलेक्ट्रिक फील्ड में रे, रेडियल जो इसके रेडियल डायरेक्शन में होती है, और एक थीटा डायरेक्शन में होती है जो कितना एंगल बना रहा है डाइपोल से जहाँ पे हमें निकालना है, तो वो होता है K into P sine theta by R cube. तो इससे हम पता लगा सकते हैं कि कहाँ पे पैरेलल होता है और कहाँ पे पैरेलल नहीं होता है। सो एट पी पे चेक करते हैं, एट पी पे, एट पी, एट पी पे जो एंगल बन रहा है वो कितना बन रहा है, वो 90 डिग्री बन रहा है। तो 90 डिग्री बन रहा है तो जो रेडियल पार्ट होगा, रेडियल पार्ट क्या हो जाएगा, रेडियल पार्ट कॉस 90 क्या होता है, जीरो हो जाता है, तो ई आर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या आएगा, ई थीटा जो ये है वो बने, बचेगा केवल K P sine theta. Sine theta क्या है, साइन थीटा है यहाँ पे, साइन 90 क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा आर क्यूब। और जो ई थीटा है, डी थीटा डायरेक्शन क्या है, डी थीटा डायरेक्शन इधर होगी, थीटा की डायरेक्शन, तो ये क्या होगा, ये हो जाएगा कि अगर ये के पी पी डायरेक्शन लगाते हैं इधर तो क्या हो जाएगा, ये माइनस ऑफ, लेकिन माइनस ऑफ पी, और पी, पी किधर है, पी हमारा क्यू ये है पी, और यहाँ पे जो फील्ड बनना है electric field intensity वो क्या है, जस्ट इसके भी पैरेलल केवल वो क्या है, अपोजिट साइड में है, अपोजिट डायरेक्शन में है इसके जस्ट पी के। तो ये भी क्या होगा कि पैरेलल टू डाइपोल एक्सिस होगा एट पी। अब क्यू पे चेक करते हैं, एट क्यू एट क्यू पे क्या हो जाएगा? क्यू पे हो जाएगा आर रेडियल पार्ट बचेगा क्योंकि यहाँ पे साइन ज़ीरो, यहाँ पे थीटा क्या बनेगा? थीटा डाइपोल एक्सिस के साथ ज़ीरो बनेगा तो ये क्या हो जाएगा? साइन साइन ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा तो यहाँ पे रेडियल पार्ट केवल बचेगा। तो ये रेडियल पार्ट जैसे कि जान रहे हैं कि हम देख रहे हैं कि वो क्या है? डाइपोल मोमेंट जो डाइपोल दिया है उसी के डायरेक्शन में है। ठीक है, ये भी पैरेलल है तो ये हो जाएगा K two P by R square. ये क्या है? ये दोनों पैरेलल है डाइपोल एक्सिस के, तो ये क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा both at P and Q.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।